Every sunset is an opportunity to reset, and every sunrise begins with the new eyes. एक नई बैच लेके आए हैं, और इस बैच का नाम है The Milestone Batch, बहुत सारे students इस बैच का बड़ी बेसबरी से इंतजार कर रहे थे, और अब वो वक्त आ गया है कि हम इस बैच की शुरुवात करें. दोस्तो आज इस orientation session में मैं इस बैच के बारे में आपको बताऊंगा, और इस बैच के अंदर किस तरह से और किस direction में चलके हम आगे आपकी तयारी में आपकी मदद करेंगे, और कौन-कौन से teachers होंगे जो आपको अलग-अलग subjects पढ़ाएंगे. यह साही बाते इस बैच के बारे में आज मैं discuss करूँगा इस वीडियो के अंदर, लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ कि आप एक बार strategy समझ लो कि आपको strategy किस तरह से अपनानी है 75 दिनों में, क्योंकि teachers तो बहुत सारे students को पढ़ाते हैं, लेकिन कुछ student select होते, कुछ नही पाते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने level पे खुद से पढ़ाई करी हैं, और सही direction में पढ़ाई करी हैं, महनत तो बहुत सारे students करते हैं, लेकिन सही direction भी होना ज़रूरी है, तो आइए अपन देखते हैं कि हमारी परफ से आपको क्या suggestion है, क्या recommendation है, आने वाले 70-75 दिनों में तैयारी का, क्योंकि मैंने कहा ना आपको, कि every sunset is an opportunity to reset, and every sunrise begins with the new eyes, तो आओ एक नए सन्राइस की तरफ आगे बढ़ो, और आखरी के 95 दिनों के अंदर अपनी तैयारी ऐसी मजबूत करो, कि इस बार written examination qualify करके ही रहो, तो 75 दिस प्लान के अंदर सबसे पहले आपको ध्यान clarity, देखे concept clarity इसलिए ज्यादा important है, क्योंकि हो सकता है कि आप बहुत सारे facts याद कर सकते हो, तो आजकल जिस तरह के questions examination के अंदर पूछे जा रहे हैं, बहुत कम ऐसे questions होते हैं, जो fact based questions वो पूछ रहे हैं, ज्यादतर questions ऐसे ही होते हैं, जो concept based questions होते हैं, और इसलिए मेरे ख् जरूरी है, कि आप concept को clear करो, जितना ज्यादा आपका concept clear होगा, सारे ही subjects में, उतनी ज्यादा आपकी probability बढ़ जाएगी, questions के सही answers देने की, और दूसरा point आता है, don't ignore important topics, अभी यहाँ पे, आज इस session के अंदर, ना सिर्फ ये strategy और किस तरह से हम काम करेंगे, इस batch के अंदर, क लेकिन साथ ही साथ आपको हर subject के important topics बताएं, सारे subjects के अंदर, कौन-कौन से important topics है, जो specifically उस subject को पढ़ाने वाले teachers ने suggest किये, इस सारे के सारे important चीज़े, आपके साथ share करेंगे, तो please don't miss the important topics when you will study by yourself, जब आप revision करोगे, या खुद से पढ़ाई करोगे, तो वो सारे important topics आपको बिलकुल miss नहीं करना है, then attempt mock test, solve, sorry, solve PYQ, तीसरे number पर, previous year questions आपको ज्यादा से ज्यादा solve करवाना है, I am very sure, in fact, I know कि इस batch के अंदर, जितने भी teachers हैं, अपने-पने subjects के previous year questions आपको करवाएंगे, तो आप उनके साथ रहे के ही practice करो, ये भी बहुत बढ़िया चीज है, लेकिन यहाँ पर इस batch के अंदर बहुत सारे MCQs और PYQs अलग-अलग subjects की teachers आपको करवाएंगे, तो उनको follow करो, उनके videos को देखो, और उन questions को आप भी solve कर लो, मतलब आप देख लोगे, तो उसी तरह से आपका question solve हो जाएगा, static subjects के अंदर, mathematics जैसे subject के अंदर आपको बिलकुल पास में आती, तो बहुत सारे mock test आप देते हैं, और यह बहुत जरूरी है, क्योंकि mock test आपको यह बताता है कि आपकी position कहा है, और मेरे ख्याल से इससे भी ज़्यादा important होता है कि mock test आपको एक practice का field देता है, जो examination के अंदर आप जिस तरह से paper solve करोगे, लगबग व इसलिए बहुत जरूरी है कि हम ज्यादा से ज्यादा mock test solve कर पाएं, यह लगा पाएं, then revise what you study on a daily basis, अब इसमें जो सबसे important point है, वो revise नहीं है, वो सबसे important point है daily basis, यह सारे लड़ाई की जीत का ममूल मंत्र यही है, daily basis, और यहीं पे students lack कर जाते हैं, कोई भी काम जब daily basis पे होता है ना तो वो बहुत विशाल का इस तरह तक पहुंच जाता है, आपने भी अपनी life में इसको कई बार देखा होगा कि daily basis पे जो चीज़ आप करते हो, तो वो थोड़ा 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 एड़ा अड़ा on होते होते, एक महीने में बह भाई भी करते हैं, फिर पता नहीं किसी वजह से, किसी distraction की वजह से, किसी जरूरी काम की वजह से, यह किसी भी और वजह से momentum तूट जाता है, तीन चार दिनों के लिए, फिर तीन चार दिन बाद वापस करते हैं, तो यह जो तीन तीन चार चार दिन का momentum अपन तोड़ देते तीन महीने में 30 दिन मोमेंटम टूटा चार में 40, पांच में 50 और 6 में 60 आल्मोस्ट आपका डेड़ से दो महीना ऐसा निकल गया जो आपने बिना स्टेडी के बिता दिया जहाँ पर कि आपको सिर्फ 6 महीने का स्कोप था पढ़ाई करने का तो please, मेरा ये कहना है कि डेली बेसिस पे पढ़ाई करो हाँ, यह मैं मान सकता हूँ कि हफते में एक दिन आप रेस्ट करते हो जो कि बिलकुल वाजिब है लेकिन वो हफते में एक दिन का रेस्ट या इवन दो दिन का भी आप रेस्ट करते हो अब आप देखो कि अगर आपने हफते में दो दिन का भी रेस्ट किया तो छे महीने में आपने कितनी दिन का रेस्ट किया बारा दिन का रेस्ट किया जो कोई नुकसान नहीं आपका इतना recreation की तो आपको requirement है लेकिन वो जो लंबे gaps आ रहे हैं अब वो कोई सी भी exam निकाल सकता है वो अपनी life में कुछ भी achieve कर सकता है exam निकालना तो सिर्फ एक बात होती वो अपनी life में भी कुछ बड़ा achievement हासल कर सकता है अगर आप daily basis पर कोई practice करते हो then stay motivated obviously motivated stay होने या motivated बने रहने का तो एक video में ने share किया ही था आपके साथ में कि how to stay motivated forever तो वो वीडियो तो आप जाके देखी सकते हो ssb mission ssb की playlist के अंदर लेकिन फिर भी how to stay motivated तो मैं आपको बहुत चोटा सा तरीका बताओ यह सारी चीज़ें आप follow करोगे अपने आप motivated रहोगे अपने अंदर बैठा हुआ जो अपन आप जानते हो ना कि हम लोगों के अंदर एक जज बैठा हुआ रहता है उससे बढ़िया कोई जज नहीं होता अपने अंदर जज बैठा रहता है अंदर ये अंदर वो जानता है कि तुम कहां हो तुम कहां गलत हो तुम कहां सही हो तो अपने जज से पूछो कि मैं कहां गलत हूँ आपका जज आपको खुद बता देगा कि आप यहां गलत हो तो जै आज तुमको 9 बजे नींद आ रही थी लेकिन तुमने 10 बजे तक पढ़ाई करी और एक टॉपिक कम्प्लीट किया तुमारा जज तुमारी पीट थप थपाएगा जो तुमारे अंदर बैठा हुआ है और वही तुमको हमेशा मोटिवेटेड रखेगा तो जब आपन कोई काम सही करते अपने comfort zone से बाहर जाके तो अपने अंदर की अंतरात्म अपने आपको अपने को क्या करती है अप्रिशेट करती है और वही appreciation सबसे बड़ा motivation होता है और वही appreciation इस बात का indication होता है कि अपन सही direction में काम कर रहे हैं I hope आप बात को समझ गए होंगे मैं और ज्यादा इस यहाँ पर देखते हैं अखिल रॉय सर जो कि Mathematics डील करेंगे दो पहर में बारा बज़े से उनका लेक्चर होगा फिर मेरा नाम लिखा हुआ है History मैं पढ़ाऊंगा जो शाम को छे बज़े हुआ करेगा लेक्चर नीतू माम साइंस पढ़ाएंगे जो कि शाम को पाच बज़े से पढ़ाना शुरू करेंगे श्री प्रतीक सर Geography और Quality ये दो सब्जेक्ट्स देखेंगे जो कि रात को नौ बज़े से देखेंगे फिर दूसरी तिरफ हम वशाल सर को देखेंगे जो कि daily current affairs आपके ले ही रहे हैं लगातार तो उनकी class आप attend करते ही होंगे और अगर नई भी attend करते हो तो आप recorded भी देख सकते हो उसको वो बहुत important है अभी थोड़ी दिर पहले मैंने daily business की बात करी थी कि daily business पे की हुई चीज आपको actually strengthen करती है तो यहाँ पे जो daily current affairs आते हैं बिना interruption के साथ में विशाल सर के I must appreciate him तो वो आपके लिए बहुत useful होंगे बजाए कि आखरी के पंदरा दिनों में एक साल का current affairs पढ़ने के क्यों नो रोज रोज पढ़ते रहुआ It's very good साड़े नो बजे सुबह उनकी क्लास होती है Then we have Himanshu Kushwa Sir जो बहुत अच्छा analysis करेंगे The Hindu newspaper का अक्सर में कई students को मना कर देता था कि देखो The Hindu मत पढ़ो बोलते थे सर क्यों सब तो बोलते कि The Hindu newspaper पढ़ना चीए तो मैं यह कहता था कि भईया तुमको समझ में ही नहीं आएगा तो ऐसा खाना खाने से क्या मतलब जो अंदर जाके डाइजेस्टी नहीं होने वाला लेकिन Himanshu Kushwa Sir क्या करेंगे यह खाना अल्रेडी डाइजेस्ट करके आपको अंदर देंगे मतलब ऐसा मत सोचना यह आपकी बॉड़ी के अंदर खाने की जो न्यूट्रियंट्स हैं आपको पहुचा देंगे क्योंकि The Hindu Newspaper उसकी language बहुत टफ होती है उसके अंदर जो बाते लिखी हुई होती वो directly समझना बहुत मुश्किल होती है उस बात को समझने के लिए दो-तीन concept समझने पड़ते तो वहाँ पे हिमाश्यू सर आपकी बहुत अच्छी help करेंगे और The Hindu का analysis वो आपके लिए करते रहेंगे कब करेंगे? सुबह 11 बजे Then we have Priyank Prabhash सर जो की Current Affairs Quiz PYQS और MCQS आपको लगवाएंगे जो आपके practice के लिए बहुत जरूरी है जो शाम को चार बचे लगवाएंगे Then उसके बात संदीब सर है जो CDS के लिए Mathematics की classes लेंगे सुबह 8 बजे तो बहुत अच्छी beginning होगी, शुरुवात होगी दिन की CDS के students के लिए Mathematics का part appear करके या उसकी practice करके Then सिद्धान सर जो आपको English पढ़ाएंगे सुबह 8 बच के 45 मिनिट पर फिर अगेन मेरा नाम आता है यहाँ पर history के लिए जो शाम को 6 बजे क्योंकि जो मैं sessions लूँगा वो NDA और CDS के लिए combined लूँगा Then we have शृरी प्रतीक सर जो अगेन NDA और CDS के लिए combined sessions लेंगे रात को 9 बजे and need to ma'am NDA और CDS के लिए combined sessions लेंगी शाम को 5 बजे तो यह पूरा ब्यौरा था कि time table था एक तरह से यह तो यह time table आप note कर लीजे सुबह से लेके रात तक हमारे teachers आपके साथ में हैं अलग-अलग subjects आपको पढ़ा रहे हैं आप अपनी requirement के हिसाब से कौन सा subject आपको कब पढ़ना क्योंकि वो सारे subject तो आपको available रहेंगे YouTube पे तो आप अपना time table बना के भी उसको पढ़ सकते हैं या फिर teachers के साथ तालमिल बिठा के भी उसको पढ़ सकते लेकिन आप ये सब चीजे करते रहेंगे आखरी के 75 days में तो आपके तयारी में बहुत ज्यादा help होने वाली है इस batch के साथ में अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं about this free batch 15 June से 15 August के बीच में ये batch आपका चलेगा तो almost लगबक दो महीने तक ये batch आपका चलता रहेगा आखरी के पिचवत्तर दिन की ट्रेनिक आपको करवानी है तो दो महीने तक इस batch को हमको करना ही पड़ेगा नूसरा वैलिडिटी लगबक इसकी 50 दिन की हो रही है free online life classes है तो ये live classes रहेंगी और obviously life classes का कोई चार्ज नहीं होता आप free of cost अटेंड कर सकते हो and batch start date is from 15th of June 15 June से ये batch शुरू हो जाएगी जो भी lectures रहेंगे वो सारे रोज लगेंगे तो जैसे 15 June को मेरा lecture है तो शाम को 6 बजे होगा बाकी दूसरी teachers का जो timing मैंने आपको बताया था उस timing पर उनका lecture चलता रहेगा तो बहुत simplified है 15 June से ये batch शुरू हो रही है 15 अगस्त तक ये batch चलेगी आप अगर disoriented हो कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ या मेरी पढ़ाई नहीं हो रही आप कुछ मत करो आप जिस भी exam के तयारी कर रहे हो इस batch को follow कर लो टीचर के साथ पढ़ना शुरू करो क्योंकि टीचर पहले chapter से पढ़ाने वाला है यहां पर आपको टीचर आपको क्या करने वाला है first chapter से पढ़ाने वाला है तो अगर अब तक आपने तयारी करी ही नहीं है copy pen उठाया नहीं है तो अभी भी वाक्त है आप उठालो copy pen अभी दो महीने में यह टीचर आपको ऐसी तयारी करवा देंगे कि आप काफी confident feel करने लग जाओगे अगर आप regularly sessions attend करते हो और जो भी आपको instructions दी जाती है हर subject के regarding उसको आप follow करते हो तो definitely आपको काफी confident feel होगा then we move ahead and about free batch और क्या क्या information है आइए इसको read करते this batch is absolutely free for all NDA second 2024 and CDA second 2024 aspirants जो कि पहले भी मैं clear कर चुका हूँ 50 minutes of classes per day on our Unacademy Defense Guru कुल YouTube channel इसके बारे में मैं एक चीज़ बता दू आपको कि यह 50 minutes minimum है maximum तो यह एक घंटा 1.5 घंटे यह कभी-कभी 2 घंटे तक भी जा सकता है कोशिश करेंगे हम भी कि हम इसको कम duration का ही रखे और कम duration में आपको ज्यादा से ज्यादा information provide कर दे क्योंकि आपकी time की भी बहुत value है और हमारे time की भी value है लेकिन फिर भी 50 minutes से कम कोई भी क्लास यहाँ पर नहीं होने वाली है next seven classes per day would be conducted on our unacademy defense gurukul YouTube channel तो रोज आपकी 7 classes यहाँ पर होगी तो जैसे कि मैंने बूला कि अगर आप खुद नहीं पढ़ रहे हो disoriented हो तो आप सिर्फ इन classes को follow करके अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे momentum में लेके आ सकते हो lecture PDF daily current affairs PDF daily quiz will be provided on unacademy app YouTube session description and pinned comments and official telegram channels तो अगर आपको जो भी teachers पढ़ा रहे हैं उसका content चाहिए, notes चाहिए PDF format में तो वो notes आपको कहां कहां पर मिल सकते हैं आपको unacademy के app के ओपर वो notes मिल सकते हैं आपको YouTube session के description में pinned comments में वो notes मिल जाएंगे और official telegram channels जो होते हैं, वहाँ पर भी आपको notes मिल जाएंगे, जैसे मैं मेरी बात करूँ तो यहाँ पर मुक्तकसर official नाम का एक channel है जो की telegram का channel है अगर आपको history की notes चाहिए आप उस channel को join कर लीजे वहाँ पर जो जो भी classes होगी उसके सारे notes आपको वहाँ पर मिल जाएंगे directly आप वहाँ से उन notes को download कर सकते हो अगर आपको ज्यादा hassle नहीं चाहिए तो वरना unacademy app के उपर आके भी आप उस notes को हासिल कर सकते हो जो भी again एक बहुत easy तरीका है free NDA test series with evaluation for all enrolled students अब जितने भी students यहाँ पर इसको देखेंगे और notes आसिल करने के लिए enroll करेंगे app के अंदर उन सभी को NDA का जो test series है वो absolutely free of cost provide करवाया जाएगा जो mock test होते ना जिसकी थोड़ी दिर पहले मैं बात कर रहा था क्यों mock test के लिए आपको 50 रुपे-100 रुपे देने पड़ते तो वो भी नहीं देने पड़ेंगे अगर आप अभी इसी batch के साथ में एप पे enroll कर लेते हो वहाँ से notes भी ले लेना enroll भी कर लेना आगे चलके test series भी आपको free of cost मिल जाएगी MCQs, PYQs and mock test will be covered in the lectures अभी यहाँ पे एक बहुत important feature है जब इस batch को हम लोग launch कर रहे थे तो दिमाग में यह बात थी कि इस batch को हम किस तरह से काख चलाएं क्या इसमें हम theory पढ़ाएंगे पूरी तरह या इसमें हम MCQs करवाएंगे तो तरह यह किया गया है final conclusion यह निकला है कि हाँ theory बताई तो जाएगी लेकिन main focus MCQs and PYQs के उपर रहेगा क्योंकि यह अनुभव किया गया कि जितने ज्यादा PYQs और MCQs students को करवाए जाए exam में question बनने की chances उतने ज्यादा हो जाते लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि कोई नया है student जो इसी batch के उपर rely कर रहा है उसको theory समझ में ही नहीं आए इसलिए जैसे मैं मेरे subject का बताऊं कि मेरे subject का काम कुछ ऐसी तरह इस तरह से होगा कि लगबग 25% theory बताई जाएगी और ना सिर्फ मेरे subject में बलकि सारे ही teachers इसी path को follow करेंगे कि पहले वो आपको कुछ theory समझाएंगे और वो theory समझाने के बाद उसके MCQS और PYQS लगाएंगे for example अगर मान लीजे Indus Valley Civilization का chapter अम पढ़ रहे तो शुरू के 10 minute में तेजी से summarize करते हुए वो पूरा chapter में आपको एक flow chart के तौर पर बता दूगा कि भई Indus Valley Civilization क्या है कहाँ पे spread है कितना पुरा रहा है town planning क्या है society क्या है polity क्या है religion क्या है decline की वजह क्या है इसको फटा फट 10 से 12 minute में हम conclude कर लेंगे और फिर कौन कौन से questions पूछे गए उससे related उन questions को directly discuss करना शुरू करेंगे तो theory के part के उपर कम focus है यहाँ पर MCQS और PYQS के उपर यहाँ पर ज्यादा focus रखा गया है फिर उसके बाद बात करते है SSB guidance will be provided for all written qualified students और जो लोग इस पर enroll करेंगे और अगर वो आगे चलके written qualify करते तो उनको SSB guidance भी absolutely free of cost provide करवाया जाएगा जो कि आप app पे जाके कर सकते लेकिन it's all about कि जब आप written qualify कर लोगे full syllabus will be covered जो obviously तय है कि अगर पढ़ाना है तो पुरा syllabus cover करना ही होगा तो मुझे इसको explain करने की ज़रूरत नहीं exam strategy and exam analysis will be done तो exam की strategy strategy आपको कैसे बना ली है कैसे analyze करना है ये सारी चीजे जो है आपको इस batch के साथ ही करवाई जाएगी then again we move ahead जैसे यहाँ पर मेरा नाम लिखा हुआ है मेरे credentials लिखे हुए आप सभी जानते हो कि मैं history पढ़ाता हूँ और मैं दूसरी teachers की तरफ आगे बढ़ता हूँ अच्छा उससे पहले कि मैं दूसरी teachers की तरफ आगे बढ़ू जैसे कि मैंने आपको बताया था हर subject के important topics यहाँ पे share करूँगा आपके साथ में ताकि आपको यह पता हो कि का आपको क्या miss नहीं करना है क्योंकि वहाँ पे पॉइंट बताया था ना don't miss the important topics तो आओ एक बार important topics तो देख लें history के इंडिस वाली civilization बुद्धिजम अशोकन inscription literature in gupta era और ancient इंडिया की उसी face के और भी काई literature विजयन अगर सामराज भक्ती movement arrival of Europeans in British conquests in India British conquests in India से इंडिया में बहुत सारे question पूछे गए tribal and peasant movements यहां से भी बहुत सारे question इंडियास दोनों में पूछे गए 1857 के revolt यह evergreen topics होते है Indian renaisaw evergreen topic है हमेशा question पूछते ही पूछते है Indian national movements and Netaji Subhash Chandra Bose कौन-कौन से अलग-अलग हमारे movements हुए थे गांधी जी के phase में revolutionary activism के phase में और नीता जी सवाश्चंद्र बूस भी उसी में आते हैं and world history में industrial revolution से हमेशा question पूछते ही पूछते है तो यह सारे major topics हैं चुनिंदा topics हैं हलाकि जब हम history पढ़ेंगे इस batch के अंदर तो सिर्फ इन topics को नहीं पढ़ेंगे हम history पढ़ेंगे इस batch में तो सारे topics पढ़ेंगे और सारे topics के जितने भी questions हो सकते हो cover करेंगे लेकिन यह important topics हैं जो आपको बताने के लिए है फिर हम आगे बढ़ते हैं विशाल सर की तरफ विशाल कुमार उपाद्ध है सर educational qualification उन्होंने BST किया है 8 साल का teaching experience है 218 million watch minutes है platform के उपर which is commendable teaching history, polity, economics, geography current affairs for NDS, EDS, CAPF exam सर, versatile है सारे subject का knowledge रखते हैं और मैं हमेशा से यह मानता आया हूँ कि current affairs ऐसे ही teachers को पढ़ाना चाहिए जो सारे subject का knowledge रखते हैं क्योंकि current affairs तभी कोई individual आपको ठीक से समझा सकता है जब वो किसी event के अलग-अलग aspect को समझ पाए जब उसने अलग-अलग subjects को पढ़ा हुआ तो यह खुबी विशाल सर के अंदर भी है और इसलिए विशाल सर current affairs पढ़ाने के लिए बड़े योग्य है mentor of NDA 2 2022 AIR 1 ranker that's again very commandable and number of selection 1000 से ज्यादा वो students जो उनके अंदर में train हो चुके हैं study कर चुके हैं वो select हो चुके तो इसे very experienced teacher आप एक बार उनसे पढ़के देखो current affairs आपके लिए बहुत आसान बना देंगे और उनकी सुबर daily current affairs की class आप जरूर अटेंड किया करो and then we move ahead to Akhil Roy Sir Akhil Kumar Roy Sir and he's a brilliant teacher in mathematics और बहुत hard working teacher है educational qualification B.Sc. honors in maths and B.A.D. in mathematics so his life is all about mathematics in terms of studies and profession teaching experience 14 plus years wonderful हमारे बहुत सारे students है जिनकी उमर अभी 17 साल के आसपास होगी तो almost उतना experience इनको है यहाँ पर पढ़ाने का watch minutes on platform जबकि अभी बहुत रीसेंटली उन्होंने जॉइन किया है लेकिन 880K watch minute है उनका which is incredible इतने कम टाइम में teaching mathematics for NDA कि जो की पढ़ाई रहे हैं वो काफी समय से आप सभी जानते हो या जो mathematics के important topics है तो मैं तो बस read कर सकता हूं इन topics को तो मैं read करके बता देता हूं कौन-कौन से important topics है function and calculus number system and algebra geometry and statistics and probability यह सारे चार important topics है देखके तो लग रहा है कि बहुत easy होगा mathematics लेकिन I know it कि यह easy नहीं होता बले मेरा maths कितना भी वी को लेकिन 12 में मेरा PCME था तो मैं इन topics को जानता हूं मेरी इन topics से पहले भी बातचीत मुलाकात हो चुकी है तो I know यह कितने difficult हैं लेकिन अखिल रोय सर आपको इन topics को आसान बना के करवाने की पूरी कोशिश करेंगे आपको भी अपनी तरफ से महनत जरूर करनी पड़ेगी फिर हम आगे बढ़ते हैं तो कुछ information है यहां पर बैच की तो अभी योट्यूब पे तो एक free batch है ही से लेकिन इसके अलावा app की उपर भी बहुत सारी batches होती है जिनको आप join कर सकते हो जहां पर अभी आपको flat 25% का offer चल रहा है प्लस 6 months of free extension जो भी आप batch logis के उपर 25% का offer and then 6 महीने का subscription आपका extend हो जाएगा on your NDA, CDS, FCAT, CAPF and SSB subscriptions अकर्मन बैच जो 14 जून से शुरू हो चुकी है foundation बैच जो 15 मई से शुरू हो चुकी है vijay बैच जो 30 मई से शुरू हो चुकी है और Braveheart CAPF batch जो 14 जून से शुरू हो चुकी जुकी है कि rapid revision batch आप code यूज कर सकते हो, अलग-अलग teachers के code यूज कर सकते हो, जैसे मेरा code MSR live है, तो आभी MSR live code यूज करके जब इस batch को enroll करोगे तो वो 25% का जो off है और 6 मन का जो extension है वो आपको हासिल हो जाएगा या किसी और teacher का भी आप code यूज करना चाहते हो, तो उनका भी code यूज करके आप join कर सकते हो then Sandeep Kumar sir, जो mathematics के लिए आपको CDS पढ़ाएंगे इन्होंने भी BSC और B8 किया है, teaching experience sir का 8 साल का है watch minutes on YouTube platform is 64 millions, wonderful teaching maths and reasoning for CDS, FCAT and CAPF 8 साल का अनुबव हो चुका है उनको CDS, FCAT और CAPF के students को पढ़ाते हुए mentored 2 lakh plus students again it is incredible, 2 lakh से ज्यादा students उन्होंने mentor किये है और काफी कम टाइम में गिया 8 साल में, 35 प्लस rankers, उनके students में से 35 students ऐसे रहे हैं, जो की rankers रहे हैं, जिन्होंने final merit list के अंदर अपना नाम तै किया है और 1000 से ज्यादा, sorry mistake हो गई, 10,000 से ज्यादा selection in written examination again, incredible, wonderful, amazing तो अगर आप mathematics में problem phase कर रहे हो CDS में so here is the one stop solution for you, Sandeep कुमार sir, then we move ahead, उनके important topics कौन कौन से हैं, जो वो recommend कर रहे हैं कि भई, अब कहीं से भी अगर पढ़ रहे हो या खुद से भी पढ़ रहे हो तो यह topic जरूर पढ़के जाओ, उनके 8 साल के अनुभव का और knowledge का यह निचोड है percentage, ratio and mixture, time and work time and distance number system, geometry algebra, technometry, mensuration India के math से काफी easy लग रहा है बट I know KCDS के level पर काफी difficult होता है, बट these are the important topic जो सर का recommendation है, जो आपको पढ़ना ही पढ़ना है now we move on to next teacher, शुरी प्रतीक सर, शुरी प्रतीक सर, education and qualification अगर हम उनका देखें electronics and communication from Thaapar University and MA in geography from JNU New Delhi, तो एक तरफ सर ने electronics and telecommunication से engineering भी किया है, and then सर ने geography में interest लेते वे, उसमें masters भी किया है, JNU से, so he has a very good knowledge of geography and he can also relate it to technology because he has this tech knowledge also written UPSC, CAC means four time again, आप सभी जानते है कि UPSC की civil services की examination को, जो कि बहुत तफ एक्जामिनेशन बानी जाती है, उसकी written examination को चार बार qualify करके means लिखना, that means की काफी knowledge होता है ऐसे individual को, और geography एक बहुत important part होता है, UPSC का, geography के बहुत सारे questions पूछे जाते हैं, लेवल भी बहुत हाई होता है, तो हम विश्वास कर सकते हैं आपे, कि sir को ये बहुत अच्छे से पता होता है, कि exam में कैसे questions आते हैं, मैं श्रीप्रतिक sir के बारे में हमेशे यही बात बोलता हूँ, कि sir का पढ़ाने का तरीका ऐसा है, कि sir आपको exactly वही ले जाएंगे जहांसे questions आएंगे, और आपको topic बहुत अच्छे से explain कर देंगे, तो बहुत काफी appreciate करता हूँ, कि बहुत कम मेहनत में वो बहुत सारे numbers achieve करवा देते हैं students को, watch minutes की अगर बात करें तो वो भी कब नहीं सर के 56 million watch minutes हैं sir के, again wonderful teaching experience of more than 10 years, और civil services के लिए भी और defense services के लिए भी दोनों के लिए उन्होंने पढ़ाया है, teaching geography, polity, science, current affairs for NDA, CDA, FKT and SSB, sir ने भी कई subjects पढ़ाया है, obviously देखे क्या होता है कि कोई individual अगर civil services examination की तयारी करता है और means लिखता है, तो उसको खुद को भी बहुत सारे subjects पढ़ने और काफी thoroughly पढ़ने पढ़ते हैं, ऐसे surface level पर से काम नहीं चलता, thoroughly पढ़ने पढ़ते हैं, इसलिए ही teachers ऐसे होते हैं, जो कई subjects के अंदर महारत रखते हैं, और वही बात श्री प्रतीक sir के साथ है, तो मैं काफी admire भी करता हूं sir को, और sir is a very good teacher, is a very polite and very gentle person, mentored AIR1 in AFA ranker, Air Force Academy rank 500 plus selections, sir ने भी rank 1 जो Air Force Academy के लिए थे, उनको mentor किया है, और 500 से ज्यादा उन्होंने अब तक selections दिये हैं, जो कि जाहर उसे बात है, sir की तरफ से क्या recommendation है, important topics का, वो एक बार आप note कर लीजे, wind system, latitude and longitude, physiography of undemand and nicobar, specify करके sir ने लिखा हुआ है, river system में, Indus, Ganga and Brahmaputr, types of agriculture, soils of India, landforms, earthquakes and volcanoes, census terminologies and ocean current and tides. ये सारे important topics है, geography की, जो sir का recommendation है आपकी लिए, तो ये आपको miss नहीं करना है, ये सारे वो important topics हैं, जब आप पढ़ाई करोगे, तो आपको ये एक भी miss नहीं करना है, इनमें से questions पूछने के, बहुत high probability हमेशा रहती है, quality भी सरी handle करेंगे, इसलिए quality के भी important topics सर नहीं यहाँ पर देखे रखे हुए, preamble, making of the Indian constitution, fundamental rights, DPSP, directive principle of state policy, क्योंकि मुझे full form याद है तो मैं read कर रहा हूँ, fundamental duties, president, governor, parliament, judiciary, panchayat and municipality, schedules and type of bills, तो quality से भी जो जो भी important topics हैं, वो सर डील करेंगे, और बहुत कम टाइम में आपको करवा देंगे, ताकि आपको quality के लिए बहुत मेहनत नहीं करनी पड़े, वो बहुत selective चीज़े आपको करवा देंगे, और उससे आपके जितने भी question quality के अंदर आते हैं, वो बन जाएंगे, तो सर के experience का फाइदा उठाओ, सर ने जो इतने exams वखेरा लिखी उसके process में जो इतनी thorough पड़ाई करिये, वो thorough पड़ाई उनसे यहां पे summarized way में उसके बिल्कुल nutrients लेलो, उसका बिल्कुल crux लेलो आप उनसे इस batch के अंदर, then we have Siddhaan sir, educational qualification B.Tech.ME, teaching experience 9 plus years, watch minutes on platform 93 million minutes, teaching English for CDS, F.C.A.P.F. and NDA, इनो ने भी English पड़ाई और हर एग्जाम जहां जहां पे भी English पुछी जाती, sir पड़ाते English, mentor of CDS, All India Rank 1, All India Rank 8, All India Rank 6, and 500 plus selection, sir का तो mentoring बहुती जबर्दस रहा है, rank 1, 8, 6, under 10, तीन ranks को उन्होंने mentor किया है, और sir का भी यह दावा होता है कि अगर आप उनसे पड़ लोगे, तो आपके 30 सवाल 50 में से तो कहीं गए नहीं, अगर मैं NDA की बात करूँ तो, और sir ने पिछले कई exams को अच्छे से analyze भी किया है, तो बदलते pattern को भी बहुत अच्छे से समझ रहे हैं, और इस बार वो बदलेवे pattern के साथ ही आपके सामने आएंगे, प्लीज इंग्लिश में, अच्छा इंग्लिश बड़ा scoring होता है, चाहे CDS की बात करें, या NDA की बात करें, क्योंकि syllabus थोड़ा सा छोटा होता है, जो कि sir नहीं बताया था, तो मैं उन्हीं की बात को आगे बढ़ाते हुए आपको समझा रहा हूँ, क्योंकि syllabus लिमेटेड होता है, और उन topics को अगर आप अच्छे से कर लो, तो आप score अच्छा कर सकते हो यहां से, यह subject ऐसा है कि इवन आपका English week भी है, आप सरसे grammar पढ़ लो, आप written examination में तो अच्छा score कर ही लोगे, बाकि फिर SSB के guidance program में, जो English speaking की practice के लिए हम आपको suggestion देते, अगर आप वो चीज करोगे, तो spoken भी आपका improve होचाएगा, जो important topics है English के वो बहुत सारे है, NDA, CDS दोनों के लिए थोड़ा अलग करके सरने बताये है, spotting errors, antonym, synonym, fill in the blank, यह NDA के लिए है, paired words, reconstruction of sentences, idioms and phrases, prepositions, sentence improvement and comprehension, वहीं CDS के लिए देखें, spotting error, parts of speech, sentence completion, fill in the blanks, close test, reading comprehension, ordering of words, ordering of sentence, synonyms, antonyms, idioms, phrases, काफी कुछ मिलता चलता है, मतलब अगर अगर आपन मैच दो कॉलम करने जाहें, तो बहुत सारे मैच कर देंगे, अगर हम थोड़ा इस लेवल का पढ़ ले, और question इस लेवल का आ जाए, तो तो आसानी होता है, तो यह लेवल तो covered है ही सही, यह भी उसमें cover हो जाएगा, तो सर भी वही अप्रोच रखते हुए, आपको पढ़ाएंगे, फिर हम आगे बढ़ते हिमांचु सर की तरफ, हिमांचु कुष्वा सर, Educational Qualification, Post Graduate in Economics and Education, ओबिसली सर वही subject भी पढ़ाते, इस एन एक्सपर्ट of that subject, Teaching Experience of 8 Years, Watch Minutes on the platform is 25 Million Minutes, Teaching Indian Economy, Indian Quality, Current Affairs, for NDA, CDS, FKAT and CAPF, तो सर ने Indian Economy, Indian Quality और Current Affairs, ये तीनों subject पढ़ाय हुए है, लगबख सारी ही difference की examinations के ले, Mentor of AIR Rankers, अग्रज, CDS, अभिशेक, CAPF, आकाश, पंजाब पुलीस, अजीत कुमार, एक्साइज इंस्पेक्टर, मनन वत्स, LIC, Number of Selection, यहाँ पे 20 प्लस है, और ज्यादा होगा, विस्प्रिंट हो गया होगा, 200 प्लस होगा, लेकिन सर ने नाम भी मेंचिन किये, किनकिन स्टूदेंट्स को उन्होंने Mentor किया है, सर ने क्या-क्या recommendation किये है, Economics के लिए, एक बार वो देख लेते हैं, National Income, Poverty and Unemployment, Government Scheme of Last Two Years, प्लसिफाई किया है, Money, Banking and Capital Markets, Monetary Policy, Fiscal Policy, Foreign Trades, and International Organization, यह सारे Major Topics है, जो अबिसली सर कवर करेंगे भी, लेकिन आपके लिए यह recommended topics हैं, कि इसी में से economy के questions आएंगे आपको, Then we have Nitu Ma'am, Nitu Dhaaka Ma'am, Educational Qualification, BSC, MSC and B.Ed, Teaching Experience is 7 plus years, Watch Minutes on the platform is 2 million minutes, Million में जैसे कोई चीज़ चली गई, तो फिर मेरे लिए वो wonderful हो जाता है, Teaching Science for NDA, CDS, FCAT and SSB, अब SSB पे तुखर Science नहीं होता, बट वो लिखा गया है, बट NDA, CDS, FCAT के लिए, उनोंने Science बढ़ाया है, यह SSB नहीं है, यह SSC है, of NDA and CDS exam, All India Rank, Number of Selection, 100 plus Selection in NDA and CDS Category, तो में से पढ़े वे बहुत सारे students select हुए, में has a very vast knowledge of Science, एप्रिशेट किरूँगा में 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 को, कि में फिजिक्स भी पढ़ा लेती, कैमिस्ट्री भी पढ़ा लेती, बायालजी भी पढ़ा लेती है, Equal Enthusiasm के साथ में पढ़ाती है, आपस में उन सब्जिक्स को relate करके भी पढ़ाती है, तो काफी अच्छा है कि Science के लिए आपको एक ही teacher मिल जाते है, जो कि आपके सारे concepts clear करवा देते हैं, तो really appreciate में for her efforts, जो वो तीनों सब्जिक्स पढ़ाने के लिए लगाती है, और क्योंकि वो तीनों सब्जिक्स पढ़ा रहे हैं बहुत लंबे समय से, सुशी नोज कि exactly कौन-कौन से topic से कहा कहा से questions आने वाले हैं, तो आप उनका lecture attend कीजेगा, अगर Science में आप Zero भी हैं, तो वहाँ से आप उनका lecture attend करना शुरू कीजे, आप Science में बहुत अच्छा score करेंगे, by the end of this course. मैम का recommendation, NDA और CDS के लिए कुछ इस तरह से है, biology के लिए cells and tissues, life process, microorganism, friend and foe, biodiversity, chemistry के लिए atomic structure, periodic classification of elements, acid, bases and salts, chemical reactions and equations, organic chemistry, metals and non-metals, और physics के लिए kinematic, optics, work energy and power, electricity and magnetism. मैम ने ओलरड़ी काफी simplify कर दिया है, साइंस के syllabus को, अब आप जरूरत है बस की उनका lecture attend करो, और notes बनाते जाओ. Then we have Priyank Prabhash, सर, educational qualification, BA economics, P.G.D.E.M.A. MBA, pursuing from IIT, Patna. Teaching experience is of 5 years, watch minutes on the platform is 13 millions. Teaching GS and reasoning for FCAT, Sir का main area है, that is teaching of GS and FCAT for, GS and reasoning for FCAT, mentor of Air Force and Navy exam, all India rankers, number of selection 500 plus in Air Force, Navy, Army, and 25 plus in FCAT 1, 20-24. अकेले FCAT 1 के अंदर, Sir के 25 स्टूडेंट सेलेक्ट होए है, तो obviously वो सारे स्टूडेंट को टार्गेट कर रहे हैं, Sir आपकी बहुत ज्यादा हेल्प कर सकते हैं, definitely करेंगे ही सही, आप उनके lectures को अटेंड करके देखिएगा. फिर यहां पर आकरवन बैच की इंफर्मेशन है, जो NDA 2nd 2024 के लिए है, Exclusive Batch Complete Syllabus Coverage of NDA 2024, जो 14 जून से बैच चल रही है, और आप इस बैच के अंदर डिरेक्टली एन्रॉल कर सकते हो, थूद अनकेडमी एप, विजय कंप्लीट बैच जो CDS 2 के लिए चल रही है, आप अगेन इस बैच के अंदर अन्रॉल कर सकते हो, जो 30th of May से बैच शुरू हो चुका है, वही सारे टीचर्स जो आपको इस लाइफ बैच में पढ़ाएंगे, यही सारे टीचर्स आपको आप में भी काफी डीटेल के अंदर पढ़ा रहे हैं, अब डिफरेंस दिको यह आजाता है, कि अगर आप पे पढ़ते हो, तो आप कुश्चन पूच सकते हो, डाउट स पूच सकते हो, इवन कॉल फीचर भी होता है, जिसमें टीचर से आप बात करते हो, यह डाउट पूच सकते हो, यह टीचर आप से कुछ पूच सकता है, आप कुछ एक्स्पलेइन कर सकते हो टीचर को, तो यह बहुत अच्छा फीचर आपको आप के ओपर मिल जाता है, and then again, एप के ओपर क्या होता है, कि ज्यादा time होता है हमारे पास में तो ज्यादा time में ज्यादा content develop, deliver हो पाता है तो आप app की through भी batches join कर सकते हो then Braveheart crash course for CAPF शुरू हो चुका है जिसमें की 14 जून से एक course शुरू हो चुका है आप इसके अंदर भी enroll कर सकते हो exclusive batch complete syllabus coverage for CAPF 2024 foundation batch for NDA 1 & 2 जो कि 2025 में होने वाले है यह exams उनके लिए अभी से तयारी शुरू हो चुकी है और यह batch 16 मई से शुरू हो चुका है तो यह वाला एक बहुत important batch है उन students के लिए जो भी 11th में है यह 10th में है यह even 12th में भी है वो भी foundation batch को join कर सकते है depending upon कि आपके अभी IU कितनी है आपकी eligibility कैसी है NDA के लिए अगर सिर्फ 6 महीने का यह attempt आपके बचे हुए है सिर्फ एक exam का बचा हुआ है तो फिर इतना important नहीं है लेकिन अगर आपके वास में एक साल से ज्यादा का समय है attempts बचे हुए तो यह वो batches है जिसमें चीजें बहुत आराम से और छोटे-छोटे concept clear कराते हुए आगे बढ़ाई जाएगी तो यह batch आप जरूर join करें अगर आप NDA की तैयारी करना चाहते है अगले साल मतलब NDA की exam देना चाहते हैं अगले साल तो यह batch आपके लिए बहुत बढ़िया है ज्यादा से ज्यादा numbers में आप यह वाली batch join करो यहाँ पर आपके concept भी clear होंगे practice का भी बहुत ज्यादा मौका मिलेगा क्योंकि time बहुत ज्यादा है हमारे पास में and then you can download the current affairs notes इस code को scan करके जो आखरी के 7 महीने के current affairs के notes आपको मिलेंगे जो हम हमेशा कहता हूँ कि current affairs बहुत ज़रूरी है चाहे अप CDS दे रहे हो या NDA दे रहे हो written examination के अलावा SSB में भी आपको current affairs का बड़ा रोल है and then current affairs एक इंसान को aware रखता अपडेट रखता है तो वो तो importance है ही सही उसका तो प्लीज आप ये चीज़ कर लो absolutely free of cost है आप इसको scan करो current affairs के notes आपको मिल जाएंगे आपके पास में एक अच्छे खासे notes की list बनती जाएगी and then I wish you all the very best कि आप ये सारी बताई होई चीज़े करेंगे अपनी तयारी को crack करेंगे success की बुलंदियों के ऊपर चाड़ेंगे thank you very much जाए हैंट